आजमगढ़ जिले के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र ठेकमा का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में आशा कार्यकर्ता बीसीपीएम से बकाया भुगतान को लेकर बहस कर रही हैं। तभी अचानक उनमें से एक आशा उठती है और बाबू के ऊपर कुर्सी से प्रहार करने की कोशिश करने लगती है। उसका यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। वीडियो को संज्ञान में लेते हुए सीएमओ ने जांच के निर्देश दिए हैं। दरअसल ठेकमा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र से जुड़ी आशा कार्यकर्ताओं का मानदेय व अन्य भुगतान काफी दिनों से बकाया चल रहा है, जिसे लेकर पीएचसी में अक्सर ही आशाओं का जिम्मेदारों से विवाद होता रहा है। बताया जाता है कि बकाया भुगतान के पीछे जिम्मेदारों द्वारा घूस की मांग की जा रही है। वायरल वीडियो में कुर्सी से बाबू के ऊपर हमला करती दिख रही आशा का नाम संगिनी मीनू सिंह बताया जा रहा है। मीनू व उनके कुछ साथी अपने बकाया भुगतान को लेकर बीसीपीएम कार्यालय में मौजूद हैं, जहां भुगतान को लेकर एक बाबू व बीसीपीएम से कहासुनी हो रही है। इसी दौरान आशा संगिनी ने कुर्सी उठाकर एक कर्मी पर हमला बोल दिया। कुछ लोगों ने बीच बचाव कर आशा संगिनी को रोका। इस पूरे घटनाक्रम का वीडियो हमने आपको दिखाया। मामले में Azamgarh CMO doctor I N Tiwari ने कहा कि वायरल वीडियो संज्ञान में है, प्रकरण की जांच का निर्देश दिया जा चुका है। जांच में जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। आशा का भुगतान क्यों नहीं किया जा रहा है, इसकी भी जांच कराई जा रही है। बाबू के घूस मांगने पर क्या आशा द्वारा उसकी कुर्सी से पिटाई करना सही था? इस पूरे वायरल वीडियो और प्रकरण पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।